ऑक्सीजन एक्सप्रेस से एक बार फिर लिक्विड ऑक्सीजन के चार टैंकर शुक्रवार देर रात nagpur पहुंचने की जानकारी मिली है। कुल 60 मीट्रिक टन ऑक्सीजन ओडिशा के अंगुल जिले में स्थित स्टील प्लांट से मंगवाई गई है। इससे पहले 23 अप्रैल को ऑक्सीजन के तीन टैंकर ऑक्सीजन एक्सप्रेस से nagpur पहुंचे थे। पूरे विदर्भ में ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए जिला प्रशासन ने ओडिशा से ऑक्सीजन आयात करने का निर्णय लिया था। इसके लिए एयरफोर्स के एक विशेष विमान द्वारा बुधवार को ऑक्सीजन के खाली टैंकर ओडिशा भेजे गए थे। nagpur आने वाले चार टैंकरों में एक टैंकर मेडिकल और दो टैंकर बुटीबोरी के ऑक्सीजन रिफिलिंग प्लांट में व एक टैंकर हिंगना के रिफिलिंग प्लांट में भेजने की प्रशासन ने तैयारी की है। अब तक भिलाई से 110 मीट्रिक टन ऑक्सीजन नियमित रूप से प्राप्त हो रही है। इसके अलावा भुवनेश्वर के अंगुल जिले के स्टील प्लांट से 60 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की पहली खेप पहुंची है। एक मई को तिरानवे मीट्रिक टन, दो मई को 220 मीट्रिक टन, तीन मई को 111 मीट्रिक टन, चार मई को 60 मीट्रिक टन व पाँच मई को 118 मीट्रिक टन ऑक्सीजन nagpur को प्राप्त हुई है। nagpur सहित विदर्भ के अनेक जिलों में corona के मरीजों के लिए बड़े पैमाने पर ऑक्सीजन की आवश्यकता है। इसे पूरा करने के लिए विविध स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।